नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त कन्हैया लाल स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel study with kl sir में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं लट लकार वर्तमान काल। आज हम लट लकार को याद करेंगे, इस तरीके से याद करेंगे कि इसे एक बार याद करने के बाद नहीं भूलें। अगर आप भी इस तरीके से इस लकार को याद करना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों, आज हम लट लकार देखेंगे और लट लकार पठ धातु में देखेंगे। लट लकार तो सबसे पहली बात लट लकार में अपन को याद रखने के लिए कि जैसे कि एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। अब एक वचन में पठती, द्विवचन में पठतः, बहुवचन में पठंती, मध्यम पुरुष एक वचन में पटसी, पठतः, पठत, पठामी, पठावय, पठामय, इस प्रकार से ये हैं। इनको बहुत सारे याद रखते हैं लेकिन भूल जाते हैं। सबसे पहली बात इनमें याद रखने की कि बहुत सारों को ये याद नहीं रहता कि इनमें विसर्ग कहाँ लगता है। तो मैं आपको बता दूं, इसमें विसर्ग जिस प्रकार से अपन अंग्रेजी में एल बनाते हैं वैसे ये एल बनाओ तो इधर पठते में द्विवचन में विसर्ग लगेगा, पठत है इसमें विसर्ग लगेगा, पठाव में विसर्ग लगेगा और पठावे में विसर्ग लगेगा। तो जिस तरह अंग्रेजी में एल होता है उस तरह से अपन इसे इसके विसर्गों को याद रख सकते हैं। इसके अलावा हम और देखेंगे इसके कुछ जो लास्ट के अक्षर हैं उनको याद रखें तो हम आसानी से इन लकारों को याद रख सकते हैं और कोई सी भी धातु को इसमें जोड़ सकते हैं। जैसे कि जैसे कि देखें, जैसे एक वचन में ती, उसके आगे यहाँ पर पठ धातु जोड़ दें तो पटती बढ़ जाएगा, हस धातु जोड़ेंगे तो हस्ती बन जाएगा। इसी प्रकार तह अंति, मध्यम में सी, थ थ, आमी, आवय, आमय, इस प्रकार से ये शब्द अगर अपन याद रखें तो इनके माध्यम से हम लकार को, लट लकार को याद रख सकते हैं। बाद में इनमें यहाँ कोई सी धातु जोड़ो, जैसे कि यहाँ पर अगर गम धातु जोड़ेंगे तो गम धातु के रूप गच्छ से चलते हैं तो गच्छती बन जाएगा, इधर गच्छत है गच्छन्ती हो जाएगा, गच्छी गच्छत है गच्छत हो जाएगा, गच्छामी गच्छावय गच्छाम हो जाएगा। उसी प्रकार से अगर अपन इसमें दूसरी धातु देखें, जैसे कि कोई सी भी चल धातु अगर देखा जाए तो यहाँ पर चल जोड़ देंगे तो चलती बन जाएगा, यहाँ चल जोड़ेंगे तो चलते बन जाएगा, इधर चल जोड़ेंगे तो चलंती बन जाएगा। इस प्रकार से शब्द रूप बन जाएंगे। तो अगर अपन अगर अपन इन शब्दों को याद रखें, ती, तह, अंति, सी, थ, थ, आमी, आवय, आमे, इन शब्दों को अगर अपन याद रखें तो लट लकार को आसानी से याद रख सकते हैं और इसको नहीं भूलेंगे। इसके अलावा अपन एक गायन के माध्यम से भी इन शब्द रूपों को याद कर सकते हैं, जिससे कि हम इन्हें हम ज़्यादा लंबे समय तक याद रख सकें। तो गायन के लिए मैंने यहाँ पर पठ धातु का उपयोग किया है। पठ धातु में अपन इनको याद करेंगे तो देखते हैं कैसे। आप भी मेरे साथ साथ दोहराइए।
पठति पठत पठन्ति, पठसि पठत पठत, पठामि पठाव पठाम, पठामि पठाव पठाम। एक बार और दोहराइए साथ में। पठति पठत पठन्ति, एक बार फिर पठति पठत पठन्ति, पठसि पठत पठत, पठामि पठाव पठाम, पठामि पठाव पठाम। इस प्रकार से इनको याद करना है। तो एक बार और दोहराइए ताकि इनको याद रख सकें। साथ साथ दोहराना। पठति पठत पठन्ति, पठसि पठत पठत, पठामि पठाव पठाम, पठामि पठाव पठाम। एक बार फिर दोहराइए। पठति पठत पठन्ति, पठति पठत पठन्ति, पठसि पठत पठत, पठामि पठाव पठाम, पठामि पठाव पठाम। इस प्रकार से अगर आप इन शब्द रूपों को याद करेंगे तो इनको ज़्यादा लंबे समय तक याद रख पाएंगे। पट की जगह आप दूसरी धातु भी जोड़ सकते हैं, कोई सी भी, चलती चलत चलंती, हंसती हसत हसंती, कोई सी भी। आपको बताया है कि आपको ये याद रखने हैं ती त अंति, सी थ थ, आमी आवे आमे। इनको याद रखने पर हम लट लकार में कोई सी भी धातु जोड़ करके लट लकार के रूप बना सकते हैं। तो इस प्रकार से इन शब्दों को याद रखना है। ती त अंति, सी थ थ, आमी आवे आमे। और गायन के माध्यम से जैसे अपन ने याद किया पट, पट धातु का, वैसे हम चल धातु का भी कर सकते हैं, हस धातु का भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी ही मिलते हैं नए लकार के साथ। धन्यवाद।